International Food Policy Research Institute, Concern Worldwide और वेल्थ हंगर लाइफ द्वारा हाल ही में प्रकाशित किए गए ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का स्थान बहुत ही खराब रहा है। भारत को कुल एक सौ सत्रह देशों की सूची में एक सौ दोवां स्थान प्राप्त हुआ। हमारे आज के D N S में हम जानेंगे कि क्या होता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स एवं इसको प्रकाशित करने के लिए किन पैमानों का ध्यान रखा जाता है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स को प्रथम बार वर्ष दो हज़ार में शुरू किया गया था और इस बार यह चौदहवीं सूची है। इस सूची को जारी करने में कुछ पैमानों पर खास ध्यान दिया जाता है जो इस प्रकार हैं। कुपोषण, जो यह बताता है कि भोजन पर्याप्त मात्रा व पर्याप्त क्वालिटी का नहीं है। बच्चों के शरीर का धीमा विकास यानी चाइल्ड स्टंटिंग, शिशु मृत्यु दर और शिशु अपक्षय यानी चाइल्ड वेस्टिंग। इस सूची में रैंकिंग सौ को आधार मानकर की जाती है, यानी अधिकतम अंक या पूर्णांक सौ का होता है। जिन देशों का प्राप्तांक जितना ज्यादा होता है उन्हें उतना ही खराब श्रेणी का माना जाता है। दो हज़ार उन्नीस की इस रिपोर्ट में विश्व में भूखे लोगों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। दो हज़ार पंद्रह में यह संख्या सात सौ पिचासी मिलियन थी, जो अब बढ़कर आठ सौ बाईस मिलियन पहुंच गई है। तीस दशमलव तीन अंकों के प्राप्तांक के साथ भारत को सीरियस कैटेगरी में रखा गया है। इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि भारत में विश्व के सबसे ज्यादा कुपोषित बच्चे रहते हैं। ब्रिक्स देशों में भारत की रैंकिंग सबसे खराब बताई गई है। श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान, इन सब देशों की रैंकिंग भारत से अच्छी है। वहीं चीन को इस इंडेक्स में पच्चीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। इस इंडेक्स के आने से एक बात तो साफ हो गई है कि भारत को अभी भुखमरी को उबरने के लिए और अधिक सख्त कदम उठाने की जरूरत है, ताकि हम एक बेहतर भविष्य एवं अच्छे स्वास्थ्य की तरफ अग्रसर हो सकें।